जब आप किसी खुबसूरत लड़की के साथ बैठे हों, तो एक गंटा एक सेकंड की तरहा लगता है, लेकिन जब आप डहकते अंगारे पर बैठे हों, तो एक सेकंड एक गंटे की तरहा महसूस होता है। अगर आपका मनसूबा एक साल का है, तो चावल की काश्ट करें। अगर आपका मनसूबा दस साल का है, तो दरख लगएं। और अगर आपका मनसूबा सो साल का है, तो बच्चों को तालीम दें। मुझे ये तो मालूम नहीं कि तीसरी आलमी जंग किन हथ्यारों से लड़ी जाएगी लेकिन मुझे यकीन है कि इनसान चोथी आलमी जंग लाठियों और पत्रों के साथ लड़ेंगे सिर्फ दो चीजें ऐसी हैं जिनकी वुसारत का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता उन में से पहली चीज काइनात है और दूसरी इनसान की हमाकत है लेकिन मेरा ख्याल है कि मैं काइनात के लामहदूद होने का दावा यकीन के साथ नहीं कर सकता दुनिया उन लोगों की वज़ा से तबाह नहीं होगी जो बुरा करते हैं बलके उन लोगों की वज़ा से तबाह होगी जो सब कुछ देखते हैं और कुछ नहीं करते तालीम का मकसद ये नहीं होता कि बहुत सारी हकीकते जान ली जाएं तालीम का मकसद ये होता है कि दिमाग की इस तरह तरबियत की जाए कि जो कुछ किताबों में नहीं वो भी समझ आ जाएं आप कभी नाकाम नहीं होते जब तक आप कोशिश करना नहीं छोड़ते मैं बाकी लोगों से ज्यादा जहीन नहीं हूँ मैं बस अपनी मुश्किलात के साथ बाकी लोगों की निस्बत ज्यादा वक्त गुजारता हूँ हम अपनी मुश्किलात को इस सोच के साथ कभी खतम नहीं कर सकते जिसकी वज़ा से उन मुश्किलात ने जनम लिया इसने कभी कोई गलती नहीं की उसने कभी कुछ नया भी नहीं किया मेहनत करो कामयाब होने के लिए नहीं बलके अपनी एक अलग पहचान बनाने के लिए खामोश लोगों के दिमाग शोर मचाते हैं मैं खुश रहता हूँ क्यूंके मैं किसी से कोई उमीद नहीं रखता इल्म की तलब में शर्म मुनासब नहीं जहालत शर्म से बद्दर है काम्याब इनसान बनने की कोशिश ना करें बलके असूलों के हामिल शक्स बनने की कोशिश करें